दोस्तों, मैं जितेंद्र आपके अपने YouTube channel J I T M tech में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा है कि मेरा सिलेक्शन हो गया है, अब आपकी बारी आईटीआई वाले ज़रूर देखें। तो एक्चुअली मैं डिप्लोमा का स्टूडेंट हूं और हम लोगों का रिजल्ट आया है अभी लेटेस्ट में। और ये देखिए कि मैं जितेंद्र कुमार पटेल, ये मेरी फ़ोटो है और ये मेरा आवेदन संख्या है, ठीक। तो हम आप लोग बताना क्या चाह रहे थे, क्या कोरिलेट करना चाह रहे हैं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। मैं बताना क्या चाह रहा हूँ कि आपको क्या करना है, क्योंकि आपका पेपर है 80 नंबर टेक्निकल और 40 नंबर नॉन टेक, ठीक। अब इसमें हम बताने क्या वाले हैं, हमारा एक्सपीरियंस क्या आपके काम आएगा, क्योंकि अभी जस्ट हमारा रिजल्ट आया है। देख लो यहाँ मैं provisionally short listed for tier second, मतलब मैं डिप्लोमा में दो एग्ज़ाम होता है, टीयर वन करके और टीयर टू करके, ठीक। तो मैं टीयर वन में क्वालिफाई हो गया हूँ, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ कि टीयर वन में क्वालिफाई हो गया और टीयर टू में जाने वाला हूँ, एग्ज़ाम में बैठने वाला हूँ। तो टीयर वन में क्या था और टीयर टू में क्या था, ये दोनों बातें आप समझ लीजिए। टीयर वन में मेरा पूरा का पूरा 120 का नॉन टेक पेपर था, ठीक। अब नॉन टेक पेपर था, अब मैं डिप्लोमा का हूँ, ठीक, और आप लोग हैं आईटीआई के। तो हमारा नॉन टेक का एग्ज़ाम छः दिन चला, छः पेपर हुआ था, तीन दिन चला था, सॉरी तीन दिन हुआ था और छः पेपर चला था। तो अब इस छः पेपर का पूरा मैंने एनालिसिस किया, उसके बाद जाना कि नॉन टेक में इस साल, नॉन टेक में इस साल DRDO हमको क्या दे रहा है, मैक्सिमम क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं। और आप में तो नॉन टेक बहुत कम है, आपका नॉन टेक है लगभग लगभग क्या फोर्टी क्वेश्चन है। फोर्टी क्वेश्चन में हम क्या पढ़ लें, इतने कम टाइम में हम क्या पढ़ लें सिलेक्टेड चीज़ें कि हमारा कम से कम समय में नॉन टेक तैयार हो जाए। टेक्निकल तो पता है कि आप लोग तैयार कर रहे होंगे, लेकिन हमको फोर्टी क्वेश्चन में, फोर्टी क्वेश्चन में हमको नॉन टेक में ही सिलेक्शन होगा, क्योंकि टेक्निकल वाले बच्चे का नॉन टेक क्या होता है, नॉन टेक क्या होता है, बहुत कमज़ोर होता है। तो हम लोग देखते हैं कि अभी नॉन टेक का हम कैसे स्ट्रेटजी बनाते हैं कि आप लोग कैसे आगे करेंगे। तो हम आते हैं सबसे पहले, सबसे पहले ये सेक्शन ए होगा और सेक्शन बी, ठीक, सेक्शन बी। अब सेक्शन ए और सेक्शन बी, सेक्शन बी में आपका ट्रेड से रहेगा, ट्रेड थ्योरी रहेगी, ट्रेड से रिलेटेड सारे क्वेश्चन रहेंगे। ये होगा अस्सी नंबर का, ठीक, और सेक्शन ए होगा चालीस नंबर का, सेक्शन ए चालीस नंबर का होगा। तो हम क्या देख रहे हैं कि सेक्शन ए, अगर सेक्शन ए हम देखें तो इसमें चालीस नंबर में क्या क्या रहेगा, हमारा मैथ रहेगा, रीजनिंग रहेगा, इंग्लिश रहेगा और जी एस जी के रहेगा। तो जैसे कि यहाँ देखिए चार टॉपिक्स हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, आप लोग सब लोग जानते होंगे जो अब तक पढ़ रहे होंगे सही से, उनको पता होगा कि हमारा सिलेबस क्या है सेक्शन ए में, सेक्शन ए में, ठीक। तो हमने क्या बताया, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जी एस जी के, ठीक। तो हमको देखना है कि मैथ में हमारे क्या टॉपिक्स आ रहे हैं, मैथ से हमारे क्या टॉपिक्स आ रहे हैं जिसको हम कम समय में पढ़ लें, क्योंकि मैथ के पचास चैप्टर होते हैं अगर आप नॉन टेक की अर्थमेटिक्स की बुक उठाएंगे तो। हमारे इस डिप्लोमा वाले में कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, वो आपको देखना है, ठीक। तो हम देखते हैं कि मैथ की टॉपिक्स हम यहाँ लिखते हैं, मैथ की सारी टॉपिक्स हम लिख दे रहे हैं और आप लोग नोट कर लीजिए। तो पहला टॉपिक ध्यान से देखिए कि द्विघात समीकरण, एकदम सिंपल चीज़ें पूछता है, बहुत गहराई में नहीं पढ़ना है। द्विघात समीकरण। दूसरी टॉपिक क्या है, दूसरी टॉपिक आप मेंसुरेशन का देख लीजिएगा, मेंसुरेशन। तीसरी टॉपिक इसी क्वेश्चन में बने थे पूरे के पूरे, हम बता रहे हैं, बहुत एनालिसिस सीखे तभी तो हम कम टाइम में ही पढ़ के गए थे, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़े थे, लेकिन मेरा नॉन टेक्निकल गया, इसका मतलब मेरी बात कुछ तो सही होगी। और उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री, बहुत सिंपल से फार्मूले पे क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक। और ट्रिग्नोमेट्री के बाद हम तीसरी टॉपिक देखेंगे, ध्यान से देखिएगा, कोऑर्डिनेट। कोऑर्डिनेट के सिंपल फार्मूले होते हैं, लाइन वाले, दो पॉइंट के बीच की दूरी, सेंटर पूछता है, यही सब पूछता है, बहुत सिंपल से क्वेश्चन, इस फार्मूले देख लीजिएगा। और चौथा देखते हैं हमें, और चौथा क्या आता है, एज लिमिट आती है, सॉरी एज से संबंधित आते हैं, आयु से। उसके बाद पांचवा क्या है, पांचवा परसेंटेज आता है, परसेंटेज, और इसमें ही प्रॉफिट, प्रॉफिट लॉस। और इसके आगे क्या आता है, छठवां सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज, कंपाउंड इंटरेस्ट, चक्रवृद्धि ब्याज। सातवां टॉपिक, बहुत छोटे छोटे थोड़े दस दस मिनट के वीडियो आप यूट्यूब पे सर्च करके देखिएगा, ठीक। इसी के बाद काम समय आ जाता है, काम समय, ठीक। अब इतनी सारी टॉपिक हम बता दिए। और क्वेश्चन कौन से आते हैं, अगर हम रीजनिंग के देखें, रीजनिंग में देखते हैं, हमारा रीजनिंग में आता है सबसे पहले ए बी सी डी वाली चीज़ें जो एनालॉगी बोलते हैं, ठीक। उसके बाद नंबर वाले आते हैं, नंबर सीरीज, नंबर सीरीज, ठीक। उसके बाद रीजनिंग का हम बता रहे हैं। तीसरा आता है कैलेंडर से, बहुत सिंपल क्वेश्चन आएगा कैलेंडर से। उसके बाद पासा आएगा, ठीक, पासा आएगा। और ध्यान से देखिए, उसके बाद अगली टॉपिक है लाइन। लाइन इसको पंक्ति बोलते हैं, पंक्ति वाला आता है कि यहाँ एक पोजीशन पे लड़का है, दाएँ से बाएँ से कितना पोजीशन होगा, तो लाइन वाला आता है। और क्या आता है, टेबल आता है, टेबल सिटिंग प्लान जिसको बोलते हैं, ठीक। और <clears throat> डायरेक्शन आता है, डायरेक्शन आता है। आप लोग बस नोट करते जाइए पॉइंट्स हम जो बता रहे हैं। हम्म, डायरेक्शन के बाद <clears throat> अब इतने सारे टॉपिक्स हो गए, यही सब आई हैं। अब इसके बाद हम देख लेते हैं इंग्लिश में, ठीक। इंग्लिश में कोई भी पेपर हो जिसमें इंग्लिश लगभग आठ से दस क्वेश्चन रहेंगे आपके। इंग्लिश में क्या आता है, ध्यान से सुनिएगा, इंग्लिश में आता क्या है, सबसे पहले एंटोनिम्स आता है, एंटोनिम्स, उसके बाद सिनोनिम्स, दो टॉपिक हो गए, इसके दो दो क्वेश्चन लगभग रहेंगे। अगला सेंटेंस करेक्ट, अगर आप टेंस पढ़े हैं सही से तो ये आ जाएगा। उसके अलावा सिंपल सा एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस। इसके अलावा अगर हम देखें तो <clears throat> एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस के बाद डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी आ जाता है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। उसके बाद स्पेल करेक्ट आ जाता है, स्पेलिंग गलत दिया रहेगा वो करेक्ट करना रहे, सेंटेंस करेक्ट स्पेल करेक्ट पक्का आता है, और एंटोनिम सिनोनिम्स आता है, और एक्टिव पैसिव भी आएगा। इतने में तो सारी टॉपिक्स हमको लगता है आठ दस क्वेश्चन हो जाए। यही थोड़े थोड़े देखने हैं आपको, क्योंकि बहुत कम ही टाइम बचा है, छः को आपका एग्जाम है। और उसके बाद हम आते हैं सबसे बड़ा टॉपिक जी के जी एस, इसमें भैया हम क्या पढ़ें इतने दिन में, तो इसको पढ़ना ही नहीं है। अगर कुछ लोग करंट पढ़ रहे हैं तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एक बार वीडियो देख लेंगे। और दूसरा क्या देखना है, डिफेंस एक्सरसाइज जिसको बोलते हैं युद्धाभ्यास, ठीक, युद्धाभ्यास देख लेंगे। और कुछ देखना है करंट में आगे तो पुरस्कार देख लीजिएगा, पुरस्कार से बहुत पूछता है। और डिफेंस से नियुक्तियाँ देख लेगा, मतलब जो भी साइंस और टेक्नोलॉजी से नई नियुक्तियाँ हुई हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में ही आप देख लेंगे नई नियुक्तियाँ, वो भी आ सकती हैं, आती हैं, पिछले पेपर में हमारे आई थी। और आगे हम देख लें और क्या हमको पढ़ना है, तो खेल, खेल से बहुत सारे क्वेश्चन पुटअप होते हैं, तो बहुत सारा। और आगे कुछ बहुत ज़्यादा पढ़ना है तो हिस्ट्री में मॉडर्न हिस्ट्री पढ़िएगा, गांधी युग पढ़िएगा, स्वतंत्रता संग्राम पढ़िएगा, और जो ज़्यादा पढ़ भी नहीं सकते तो इसलिए अब आप लोग ध्यान से मेरी बात सुनिए कि अब आपका एग्ज़ाम है छः को, तो आप ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करिए, यही सारी टॉपिक्स आराम से तैयार करिए, ठीक। और अपना टेक्निकल साथ में पढ़ते रहिए, किसी एक यूट्यूबर को पकड़ के लटकिए मत, आप टॉपिक देखिए, यूट्यूब पे सर्च करिए, जो वीडियो आपको अच्छा लगे वो आपको देख लेना है। और हाँ, टेक्निकल के क्योंकि मेरा एग्ज़ाम भी बारह को लगा है। तो टेक्निकल के हम शायद वीडियो कुछ डालते रहेंगे। अगर आप लोग इसको लाइक, कमेंट और शेयर करेंगे तो हम आप लोग के साथ जुड़े रहेंगे। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा चैनल है, चैनल का नाम तो आप लोग जानते होंगे, JIT MTech करके है, ठीक। तो आप लोग इसे लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। हाँ, उसके लिए थैंक यू, गुड नाइट.